Hello friends, हम टॉपिक कर रहे थे partnership, जो कि plus one commerce business study book का है। हमने इसके काफ़ी टॉपिक्स कर लिए हैं पीछे, आप सारे कवर कर सकते हैं हमारी जो प्रीवियस वीडियोस हैं उसको देखकर। अगर आपने कर लिए हैं तो हम आगे स्टार्ट करते हैं। सेकंड पॉइंट था, हम यहाँ पर प्रोसीजर प्रोसीजर कर रहे थे रजिस्ट्रेशन का। फर्स्ट तो था फाइलिंग एंड एप्लीकेशन की, मतलब एप्लीकेशन एक फॉर्म होता है उसको भर के एप्लीकेशन सेंड कर देंगे और जो इसकी रजिस्ट्रेशन फ़ी होगी वो सेंड कर देंगे। और सेकंड है certificate, the particulars submitted to the register are examined. जो पार्टिकुलर्स हैं वो रजिस्ट्रार में एग्जामिन होंगे। It is also seen whether all legal formalities required have been observed or not. और सारी जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं उन्हें ऑब्जर्व किया जाएगा। If everything is in order, अगर सारा कुछ ऑर्डर में होगा, then the registrar shall record an entry in the register of firms. और अगर उस जो रजिस्ट्रार है उसको सारा कुछ एक ऑर्डर में लगा, सही लगा, तो वो रिकॉर्ड कर लेगा an entry in the register, अपने रजिस्टर में ऑफ फर्म्स, जो फर्म्स का रजिस्टर होता है उसमें रजिस्टर कर देगा। The firm is consider registered thereon. जो फर्म होती है वो कंसीडर करती है रजिस्टर्ड thereon. Expectations, the non registration does not affect the following rights of the firm. जो नॉन रजिस्ट्रेशन होते हैं वो इन चीज़ों को, जो राइट्स होते हैं फर्म को अफेक्ट नहीं कर सकते। The partners of an unregistered firm can bring a suit for dissolution of the firm or the settlements of the his accounts. जो पार्टनर्स होते हैं अनरजिस्टर्ड फर्म में वो एक सूट लाते हैं dissolution of the firm, firm firm को बंद करने के लिए और जो उनके अकाउंट्स हैं उनकी सेटलमेंट के लिए। They can also use the property of a dissolved firm, और वो प्रॉपर्टी को ऑल्सो यूज़ करते हैं फर्म को बंद करने के लिए। The right of an official receiver or official assign is not affected for releasing the share of insolvent partner. अगर राइट होता है ऑफिशियल रिसीवर का और ऑफिशियल असाइनी का is not affected, उसे हम अफेक्ट नहीं कर सकते फॉर रिलीजिंग the share, कि मतलब जो शेयर है इंसॉल्वेंट पार्टनर का उसे छोड़ने के लिए, whether the firm is registered or not, अगर फर्म रजिस्टर्ड है चाहे नहीं है। The unregistered firm और इट्स पार्ट।